मित्रों नमस्कार नेड़े राजमी के आनलाइन क्लास में आपका स्वागत है मैं हिस्ट्री टीचर अरुन तिवारी आप लोगों के साथ हितिहास विशय पर चर्चा करूंगा ठीक है मित्रों आज हम लोग चर्चा करेंगे अर्वों द्वारा सिंध की विजय है क्या चर्चा करेंगे अर्वों द्वारा सिंध की विजय है साथ सो बारह इसवी ठीक है तरों तो आज हम लोग पातिक क्या रहेगा अर्वों द्वारा सिंध की विजय विजय साथ सो बारह इसवी इसका मतलब यह है अर्व के मुसल्मानों द्वारा सिंध की विजय साथ सो बारह इसवी में की गई ठीक है मित्रों हम आपको अर्वों द्वारा सिंध विजय से पहले कुछ बातें बढ़ाना चाहते हैं जो इसलाम धर्म से समन्धित है ठीक है? मित्रों आप उगों को तो पता ही होगा कि इसलाम धर्म के संस्थापक पैगंबर मुहम्मत साहब थे ठीक है? हम आप एक बात बताएं पैगंबर मुहम्मत के पस्चाथ इसलाम धर्म के जो प्रमुख हुए उन्हें खलीफा कहा जाता था खलीफा क्या कहा जाता था खलीफा ठीक है ये खलीफा एक पड है ठीक इस पड़ पर नोक्त व्यक्ति संपूर विश्व के मुसल्मानों का सर्वोच धार्मिक नेता और सर्वोच राजनेता राजनेता माना जाता था तो खलीफा कौन होता था सर्वोच धार्मिक नेता और सर्वोच राजनेता यानि कि अगर इसलाम धर्म में किसी भी प्रकार का परिवर्तन करना है क्या अगर इसलाम धर्म में किसी भी प्रकार का परिवर्तन करना है तो खलीफा की अनुमत के बिना हो नहीं सकता वह परिवर्तन खलीफा ही करेगा और सुरू सुरू में खलीफा ही सर्वोच राजनेता होता था वही सासन भी करता था लेकिन जब इसलाम का भोगोलिक बिस्तार काफी बड़े भोगोलिक छेत्रों में हो गया तो ये संभव नहीं था कि खलीफा ही हर जगा प्रत्यच रूप से सासन करे ठीक है इन स्थितियों में खलीफा दवारा कुछ भोगोलिक छेत्रों में सुल्तान सास्कों की न्यूप्ति की जाने लगी ये दिब कि सभी को खलीफा पॉइंक नहीं करता था लेकिन कोई राज्य इसलामिक राज्य है की नहीं कोई राज्य इसलामिक राज्य है की नहीं इसका निर्धारन खलीफा ही करता था देखिए कोई राज्य इसलामिक राज्य है की नहीं उस राज्य कसासक यानि सुल्तान उसका पद बैध है की नहीं इस बात का प्रमाड पत्र प्रमाड खलीफा द्वारा प्रोवाइट किया जाता था प्रदान किया जाता था लिखित रूप में जब खलीफा द्वारा उस सल्तनत को और उस सुल्तान के पद को अवचारिक रूप से प्रमाड पत्र प्रदान कर दिया जाता था तब उस राज्य को इसलामिक राज्य और उस राज्य के सासक को बैधानिक रूप से मुसलिम सासक माना जाता था तो मित्रों ये खलीफा का पद बहुत महतोपूर था ठीक है इसलाम धर्म अगर हम मानों के अस्तर पर बाद करें कि मानों के संद्र में उसका क्या मानना है तो इसलाम धर्म संपूर बिश्चों के पूरी दुनिया के इंसानों को दो कोटियों में बाटता है एक को तो मुसल्मान कहता है क्या कहता है? मुसल्मान यानि जो इसलाम धर्म को मानने वाले हैं वे मुसल्मान कहलाते हैं और जो इसलाम धर्म को नहीं मानते वे कहलाते हैं गैर मुसल्मान कौन गैर मुसल्मान तीक है वित्रों इसलाम धर्म संपूर मानों को दो कोटियों में विभाजित करता है एक को मुसल्मान जो इसलाम धर्म को मानते हैं वे मुसल्मान कहलाते हैं जो इसलाम धर्म को नहीं मानते उन्हें गैर मुसल्मान कहा जाता है और ये जो गैर मुसल्मान हैं इनको भी इसलाम धर्म दो कोटियों में भी भाजित करता है गैर मुसल्मानों को एक को कहता है जिम्नी क्या कहता है जिम्नी और दूसरे को कहता है काफिर क्या कहते हैं काफिर ठीक है तो जिम्मी किसे कहा जाता है वह गर मुसल्मान जो इसलाम धर्म को नहीं मानता लेकिन मूर्ति पूजक नहीं है क्या मूर्ति पूजक नहीं है जैसे यहूदी जैसे यहूदी यह जिम्मी कहलाते थे और वह गर मुसल्मान जो मूर्ति पूजक है इसलाम की धर्म में वो काफिर कहलाता था ठीक है जैसे हिंदू हिंदू धर्म को मानने वाले ब्रामर धर्म को मानने वाले इनको इसलाम काफिर कहता है ठीक है? तो में तो जब इसलाम का राजनीतिक विस्तार गैर मुसलिम छेत्रों में हुआ इसलाम धर्म का ये और सिध्धांत था इसलाम धर्म कहता था कि इसलामिक राज्य में किसी गैर मुसल्मान को रहने का आधिकार नहीं है इसलाम धर्म क्या कहता है? कि किसी इसलामिक राज्य में किसी गैर मुसल्मान को रहने का आधिकार नहीं है अब जब इसलाम का प्रसार इसलाम या मुसल्मानों का राजनी प्रभोत्तो गैर मुसलिम छेट्रों पर हुआ जैसे यहूदियों के भोगोलिक छेत्र पर हुआ जो जिन्मी थे ते एक प्रस्ण उठा खलीफा के सम्मुक कि भाई इसलाम धर्म तो कहता है कि किसी इसलामिक राज्ज में किसी गैर मुसल्मान को रहने का अधिकार नहीं है तो प्रस्ण उठा कि इन जिन्मीयों का क्या किया जाये? तो इसलाम धर्म का कहना था यदि जिन्मी प्रतिवर्स जजिया ये एक प्रकार का टैक्स है अदा करें तो उन्हें इसलामिक राज में रहने की इजाज़त दी जा सकते है तो मित्रों आप लोग इस बात पर विचार कीजिए कि इस जजिया नामत टैक्स कर की सुरुआत इस आधार पर की गई धाहम के ही तो आधार पर की गई कि वही इसलामिक राज्ज में जो गैर मुसल्मान हैं उनी से जजिया लिया जाएगा जजिया क्या है एक धार्मिकर है जो इसलामिक राज्ज में गैर मुसल्मानों से लिया जाता था मित्रों एक सवाल ये उठता है इसलाम धर्म काफिरों के बिसे में क्या रहता है यानि जो मूर्थ पूजक हैं तो इसलाम धर्म का तो सीधा सा कहना था सीधा सा कहना था कि काफियों को जीने का कोई अधिकार नहीं है या तो ऐसलाम धर्म को स्वैकार करने अथवा उनका कट्म कर दिया जाना चाहिए ठीक है इतनी बाते समझ में आ रही आप चलिए हम लोग अपने मुख्ध टापिक पर चलते हैं कि अगर्व हमने आपको बताया अरवों द्वारा सिंध की बिजये तो इसका उत्तर इसी हेडिंग में लिखा है अरवों द्वारा सिंध की बिजये 712 हिस्वी में की गई ठीक है तो मित्रों अरव और सिंध ये दो चीजे हमारे सम्मुक हैं अरवों ने बिजये किया सिंध की बिजये किया तो अब हम लोग ये देखते हैं कि 712 हिस्वी में सिंध और अरव में क्या इस्थिती है ठीक है तो मित्रों अगर हम 712 हिस्वी की बात करें ठीक है अगर सिंध की बात करें ठीक तो सिंध पर राजा दाहिर का सासन है किसका है दाहिर का ये राजा है सिंध के ठीक है अगर अरवों की बात करें तो आपको पता होगा एक दिस है इराक क्या नाम है इराक इराक के मुसलिम सासक थे अलहज्याज क्या नाम था अलहज्याज ठीक है ये मुसलिम सासक है मित्रों आपको पता होगा स्री लंका के विसे में स्री लंका स्री लंका के साथ भारत के साथ अरवों का ब्यापारिक संबंध आजीन काल से था जब वो इसलाम धर्म को नहीं स्वयकार किये थे तब ही से तो मित्रों इराक का एक ब्यापारिक दहाज क्या ब्यापारिक जहाज स्री लंका से ब्यापार करके इराक जा रहा था इराक जा रहा था तो यहीं सिंध के एक अस्थान है देवल यह देवल बंदरगाह भी है इसी बंदरगाह पर समुद्री डांकूने तो समुद्री डांकूने इस इराकी व्यापारिक जहाज को लूट लिया और मुस्लिम इस्त्रियों के साथ बातकार किया अब इराक के सासक अलहज्जाज ने अपना दूत भेज़कर सिंध के राजा दाहिर से इस बात का निवेदन किया कि आप समुद्री डांकूने को ग्रफ्तार करके दंडित कीजिए ठीक है मित्रोर राजा दाहिर ने अलहज्जाज के राजदूत से कहा उस दूत से कहा कि आप जाकर अलहज्जा से बताईए कि देवल बंदरगाह हमारे नियंत्रन छेत्र में नहीं है कि इसलिए वहा के इसलिए वहा के समुद्री डांकूं को हम दंडितन नहीं कर सकते ठीक चयते हैं कि अलहज्जाज फिर अपना एक दूत भेजा कहा नहीं आप हमें दंडित कीजिए शचरे आप हमें उन समुद्री डांकूं को पकड़ कर धंडित किये जाने का प्रमार दीजिए आपको धंडित करना ही होगा राजा दाहिर ने फिर वही भाद कही तो इससे अलहज्याज नाराज हो गया उसे लगा कि राजा दाहिर बहाने बाजी कर रहा है जबकि वास्तविता यही थी कि देववंदरगाह सिंधरज की सीमा के बाहर था ठीक तो मित्रों अलहज्जाज ने 17711 हिस्वी में ही एक सैनिक अभियान किया अपने सेनाकपत के माध्यम से सिंध पर आक्रमर करवाया लेकिन उनको पराजे का मुह देखना पड़ा और वो भाग गए दूसरा सैनिक अभियान करवाया उसने भी अर्वों को पराजे का मुह देखना पड़ा तीसरी बार 712 हिस्वी में उसका दामात था मातर उसकी उम्र 17 वर्स थी 17 वर्स और उसका नाम था मुहम्मद बिन कासिम क्या नाम था मुहम्मद बिन कासिम मुहम्मद बिन कासिम के नेतित में एक सिना रजा दाहिर को दंडित करनी के लिए भेजा ठीक है मित्रो अब 712 हिसी में सिंध के रावर नमक अस्थान पर दोनों सेनाओं के बीट युद्ध हुआ मित्रों ये युद्ध 20 जून 712 हिस्वी को हुआ था 20 जून 712 हिस्वी को रावर नमक अस्थान पर युद्ध हुआ इसलिए इसे रावर का युद्ध भी कहा जाता है इस युद्ध में मुहम्मद बिन कासिम ने राजा दाहिर को पराजित करके माय डाला ठीक है पाइनाम स्वरोग सिंध पर अरवों का अधिकार हो गया मित्रो अब जब सिंद पर अरवों का आधिकार हो गया तो अभी हमने आपको एक पात बताया था कि इसलामिक जगत में सरवोच पदधारी कौन है खलीफा उस समय खलीफा थे वाहिद कौन थे खलीफा वाहिद अब मुहम्मद बिन कासिम ने खलीफा वाहिद से एक प्रस्ण पूछा पूछा इसलाम धर्म तो कहता है कि किसी इसलामिक राज्य में काफिरों को रहने का कोई अधिकार नहीं काफिर या तो इसलाम धर्म को स्वईकार कर लें अन्यथा उन्हें कतल कर दिया जाए तो मुहम्मद बिन कासिम ने पूछा कि अब बताईए क्या करें सिंध में तो लगभग सब काफिर हैं और सपो इसलाम धर्म में परिवर्ट करना संभव नहीं है और सबका कतल करना भी संभव नहीं है जब सबका कतल ही कर देंगे तो हुकूम किस पर करेंगे किसे हम टाइक्स का कलेक्शन करेंगे और फिर वहां हुकूमत करने का अतातपर यही क्या होगा मित्रों अब इसलाम धर्म को अपने मूर्ट सिद्धान इसलाम धर्म का तो उद्य ही मूर्ति पूजा के खिलाफ हुआ था मूर्ति पूजा का विरोध कर्मा इसलाम का तो प्राण पत्व है उसके बिना तो इसलाम जीवित्ती नहीं रह सकता इसलाम धर्म जब भारत जैसे पवित्र भून पर पदारपन किया तो उसे अपने मूल से धान्तों में परिवर्तन कदेना पड़ा खलीफा वाहिद ने नया रेगुलेशन पारित किया आपने आपसे बताया था कि धर्मिक मामलों में किसी भी परिवर्तन करने का अधिकार खलीफा का होता है खलीफा वाहिद ने नया रेगुलेशन जारी किया कहा चलो भाई इन काफिरों को भी जिम्मी मान लिया जाए और ये दिवे अब जिम्मी ओं को इसलामिक राज में रहने काजिकार कैसे मिलता जब वो जजिया नामक कर अदा करते ठीक है तो मित्रों काफिरों को भी जिम्मी मान लिया गया और ये कहा गया ये दिवे जजिया नामक कर अदा करें तुन्हें इसलामिक राज में सिंधराज में रहने की इजाज़त दी जा सकती है तो मित्रों मुहम्मद बिन कासिम पहला मुसलिम सासक है जिसने भारतियों पर जजिया नामक कर लगाया और उसे वसूल किया प्रस्ण पूचा जाता है कि वह प्रथम मुसलिम सासक कौन था जिसने हिंदूों पर जजिया कर लगाया इसका उत्तर क्या होगा मुहम्मद बिन कासिम ठीक है मित्र मुहम्मद बिन कासिम ने अपनी सेना में हिंदूओं को सामिल ही किया ये भी प्रस्ण पूछा जाता है पहला मुस्लिम सासक कौन था जिसने हिंदूओं को अपनी सेना में सामिल किया तो मित्रों उसका उत्तर होगा मुहम्मद बिन कासिम ठीक है? और ये बात और बता है मुहम्द बिन कासिम आगे बढ़ता हुआ 713 हिस्वी में कब 713 हिस्वी में मुल्तान की भी विजय कर लिए किसकी मुल्तान की विजय कर लिए ठीक है मुल्तान की विजय कर लिए और मित्रो मुल्तान में अरवों को इतना अधिक मात्ता में सोना प्राप्ट हुआ, गोल्ड, कि उन्होंने मुल्तान का नाम स्वन नगर रख दिया, क्या रखा? स्वन नगर, मित्रों ये प्रस्न पूंचा जाता है, अरव या मुसलिम, मुल्तान को क्या कहते हैं? तो मिल्तान को मित्रों स्वन नगर कहते थे, एक प्रस्न पूंचा जाता है, स्वन नगर का तात्पए ये किस नगर से है? तो स्वन नगर का तात्पए मुल्तान से है, ठीक मित्रों? अब मित्रों एक सवाल उठता है, कि मुहम्मद बिन कासिम का क्या हुआ? बिजे तो कर लि तरसल वित्रों जब राजा दाहिर मारे गए तो उनकी पत्नी यानि राजा दाहिर की पत्नी और दो पुत्रियां दो पुत्रियां एक का नाम था सूर्य देवी और दूसरे का नाम था परिमल देवी ठीक है वह दोनों घिरफ्तार कर ली गई थी दोनों पुत्रियां और उनकी पत्नी वित्रो इस मुहम्मद इन कासिम ने रजा दाहिर की पत्नी से वीबाह कर लिया और दोनों पुत्रियों को खलीफा वाहिद के लिए गिफ्ट के रूप में बगदाद घेज दिया जब वह दोनों पुत्रियां राजा दाहिर की दोनों पुत्रियां बगदाद जा रही थी तो अपने मन में ये बिचार करते हुए जा रही थी कि इस कमीने मुहम्मद बिन कासिम से कैसे बदला लिया जाए ये मेरे पिता का हत्यारा है सिंध की विजय करने वाला है मेरी मा के साथ उसने खुद दिबाह कर लिया है इसे बदला लेना आवश्यक है कहते हैं कि जब ये दोनों लड़कियां खलीफा वाहिद के दरबार में वस्थित हुई तो फूट फूट कर रोना सुरू करती अब भई खलीफा पूँचा कि क्या बात है का है रो रही हो तो दोनों लड़कियों ने कहा कि मुहम्मद बिन कासिम ने हमारा सील भंग किया और फिर आपके पास भेज दिया तो करते हैं खलीफा वाहिद बहुत नाराज हुआ कि ये कमीनापन करके यहां भेजा है है ना बहुत नाराज हुआ और उसने आदेश दिया कि मुहम्मद बिन कासिम को इस गुस्पाखी के लिए घोडे की खाल में सिलवाकर मेरे समुक पेश किया जाए मुहम्मद बिन कासिम ने आदेश के अनुसार किया या आदेश का पालन किया अपने आपको घोडे की खाल में सिलवाकर खलीफा के समुक पेश करवाया और आप सो सकते हैं कि सिंध से बगदाद की दूरी बड़ी लंबी है उसमें परिवान के साधन भी हवाई जाज तो था नहीं उपर से घोड़े की खाल में सिला हुआ बेकती जिन्दा नहीं रह सकता जब खाल खोली गई तो मुहम्मद बिन कास्म मिर्ड पाया गया और जब यह नजारा दोनों लड़कियों ने देखा तो दोनों लड़कियों हसना सुरू करती खलीफा पूँचा आपका हुआ काएं हस रही हो तो दोनों लड़कियों न जानते हो किया जबाब दिया कि हम तो जूँट बोल रहे थे हम तो जूँट बोल रहे थे यह तो हम सिर्फ बगला लेने के लिए ऐसा की थे में तो कहते हैं खलीपा फिर नाराज हो गया और नाराज हुआ तो क्या देश दिया कि दोनों कमेनी लड़कियों को घोडे की पूँच में बांध कर तब तक घसीटा जाए जब तक इनकी भृत्तुना हो जाए और ऐसा किया रहा ठीक है मित्रों अब थोड़ा सा ये हमने पूरा सिंध विजय का एक जो भी इतिहास था वो मैं आपको बताया अब एक भार हम आपका थोड़ा सा फिर से रिवाईज करवा देते हैं कि यहां क्या प्रस्ण हो सकता है ठीक है मित्रों सबसे पहला प्रस्ण अरबों द्वारा सिंध की बिजय कब की गई तो अरबों द्वारा सिंध की बिजय साथ सो बारा ही सिंध में की गई दूसरा प्रस्ण अरब आक्रमण के समय सिंध का सासक कौन था तो सिंध का सासक राजा दाहि था जो एक हिंदू था ब्राहमद बंस से था ठीक है दूसरा प्रस्ण मुहम्मद बिन कासिम कौन था मुहम्मद बिन कासिम इराक के सासक अलहज्याज का 17 वर्षी सेनापत था अलहज्याज का दामाद भी था तीसरी बात किसके नेत्रितों में अरवों ने सिंध की विजय की थी तो सेनापति मुहम्मद बिन कासिम के नेत्रितों में अरवों ने सिंध की विजय की ती अगला प्रस्न वह पहला सासक कौन है जिसने भारत के हिंदुओं पर जजिया नामक पर लगाया मुहम्मद बिन कासिम अगला प्रस्न वह पहला मुसलिम सासक कौन है जिसने हिंदुओं को अपनी सेना में सामिल किया उसका उत्तर होगा मुहमद बिन कासिम ठीक है? मित्रों, अरबुद्वारा मुल्तान की विजय कत की गई 713 हिस्वी में अरब मुल्तान को किस नाम से संबोधित करते थे? स्वान नगर नाम से संबोधित करते थे जजिया क्या है? जजिया एक धार्मिक कर है कि राजा दाहिर किस युद्ध में लड़ते हुए मारा गया था? तो राजा दाहिर राबर के युद्ध में लड़ते हुए 20 जून 712 हिस्वी को मारा गया था राबर नाम कस्थान कहां है? राबर नाम कस्थान भारत के सिंध राज्य में इस्थित है और लास्ट बात अर्वों द्वारा सिंध विजय का वर्णन किस साहित में किस पुस्तक में मिलता है क्या प्रज्म अर्वों द्वारा सिंध विजय का वर्णन किस पुस्तक में मिलता है तो उस पुस्तक का नाम है चचनामा किस पुस्तक में चचनामा, ठीक है, चचनामा में क्या है, तो चचनामा में सिंध का इतिहास लिखा रहा है, आप लोगों के मन में एक प्रसंद चल रहा होगा, कि चचनामा किसी रचना है, किसने लिखा है, तो हम आपको बता दें, किसी व्यक्ति विसेश की रचना नहीं है, वो कई सतब्दियों तक लगातार लिखी जाती रही है अन्य अनेक अलग अलग विद्वान लेखकों द्वारत कोई डेक्टिविसेस इसका रचनाकार नहीं है हाँ अरवों द्वारा सिंध विजय का बाड़न इसी चछनामा में मिलता है और अचनामा में सिंध का इतिहास लिखा गया है ठीक है मित्रों इस क्लाक में बस इतना ही थाइंग जो